हेलो मेरे दोस्तों, मोस्टली आपने यही सुना होगा कि जितना यंग एज से निवेश करना शुरू करोगे उतना ज़्यादा का वेल्थ आप क्रिएट कर पाओगे। और यही सुन सुनकर जो लोग अपने 30s में आ जाते हैं उन्हें लगता है कि हम कितने लेट हो चुके हैं अब, और वो थोड़े डीमोटिवेट हो जाते हैं, जिसके कारण उनका इन्वेस्टमेंट करने का मोटिवेशन कम हो जाता है, ये सोचकर कि अब इन्वेस्टमेंट करने का क्या फ़ायदा, लेट तो हम ऑलरेडी हो ही चुके हैं। लेकिन दोस्तों, आज इस वीडियो से समझते हैं कि कैसे अपने 30s में भी एक नॉमिनल अमाउंट से इन्वेस्ट करना शुरू करके भी हम एक डिसेंट अमाउंट इकट्ठा कर सकते हैं अपनी रिटायरमेंट के लिए। तो चलिए समझते हैं कि कैसे 10,000 रुपीस की इन्वेस्टमेंट से शुरू करके हम 11 करोड़ तक का कॉर्पस अचीव कर सकते हैं। और आगे कुछ समझे उससे पहले मैं हूं Bhaven, सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. अब बलराम ने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट तो 25 की एज में ही कर लिया था, लेकिन 5 सालों तक उसे किसी ने बताया ही नहीं कि उसे अपनी पहली कमाई से ही कुछ रकम अपने फ्यूचर गोल्स के लिए इन्वेस्ट कर देनी चाहिए। लेकिन 30 इयर्स के होने पर उसे लगा कि अब सीरियस तो होना पड़ेगा, वरना फ्यूचर में पैसों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है। अब ऐसे में बलराम के कुछ लोन्स हैं और वो बस फिलहाल 10,000 रुपीस पर मंथ से ही अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकता है। तो यहाँ इस स्क्रीनशॉट के अनुसार बलराम 10,000 रुपीस इन्वेस्ट करना शुरू तो करेगा, लेकिन उसे हर साल अपनी सैलरी बढ़ने के साथ साथ बस 4,000 रुपीस से अपनी इन्वेस्टमेंट को बरस में एक बार बढ़ाना होगा, जैसे 10,000, फिर अगले साल 14 and so on, so that जो टाइम उसने वेस्ट किया है वो उसे थोड़ा बहुत कैचअप कर सके। अब पहले 10 सालों में 12% रिटर्न एक्सपेक्टेशन के हिसाब से उसके पास इकट्ठा होंगे 56 लाख रुपीस और टोटल अमाउंट जो वो निवेश करेगा वो होगी करीब 33.6 लाख रुपीस। फिर एज 40 के होने पर वो अपने पोर्टफोलियो का रिस्क रिड्यूस करेगा और अपनी रिटर्न एक्सपेक्टेशन 12% से रिड्यूस करके 11% कर देगा, लेकिन वो अब हर साल अपनी इन्वेस्टमेंट 5,000 रुपीस से इंक्रीज करेगा और 49 इयर्स के होने तक उसके पास होंगे करीब 3.18 करोड़ रुपीस और टोटल अमाउंट जो वो इन 10 सालों में इन्वेस्ट करेगा वो होगी करीब 88.2 लाख रुपीस। और अब 50 इयर्स की एज से बलराम अपने पोर्टफोलियो का रिस्क और भी रिड्यूस कर देगा और अपनी रिटर्न एक्सपेक्टेशन को 11% से घटाकर 10% कर देगा। लेकिन अब वो अपनी इन्वेस्टमेंट अमाउंट को 6,000 रुपीस से बढ़ाएगा हर साल और उसके पास 60 इयर्स के होने तक अक्यूमुलेट होंगे करीब 11 करोड़ 19 लाख रुपीस।
और इन 10 सालों में टोटल अमाउंट जो वो निवेश करेगा वो होगी करीब 1.54 करोड़ रुपीस। और इन 30 इयर्स में टोटल अमाउंट जो बलराम ने इन्वेस्ट की वो है 2.76 करोड़, लेकिन ये पैसे बढ़कर हो गए टोटल ऑफ 11.19 करोड़ रुपीस। लेकिन दोस्तों, अगर हम 6% इन्फ्लेशन कंसिडर करें तो 30 इयर्स बाद इन 11.19 करोड़ की वैल्यू आज के 1.74 करोड़ के बराबर होगी, एज महंगाई बढ़ने के कारण पैसों की परचेजिंग पावर रिड्यूस हो जाती है। और अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा तो 53 की एज से लेकर हर साल बलराम का कॉर्पस ऑलमोस्ट 1 करोड़ प्लस के अमाउंट से बढ़ रहा है। एंड that is because अब पावर ऑफ कंपाउंडिंग ने बलराम के फेवर में काम करना शुरू कर दिया है। अब दोस्तों, अगर आप भी ये समझना चाहते हैं कि आपको फ्यूचर में अपनी रिटायरमेंट और बाकी गोल्स जैसे घर खरीदना, कार खरीदना, वेकेशंस, बच्चों की हायर एजुकेशन के लिए कितने पैसे चाहिए होंगे और आप कैसे इन्हें अचीव कर पाओगे, तो व्हाट्सएप कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। और अगर आप हमारे हर संडे और वेडनेसडे वाले वीडियोस अपलोड होते ही नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं आपके स्मार्टफोन पर, तो सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कीजिए। आप हमारी वेबसाइट theartofwealthbuilding.com पर भी विजिट कर सकते हैं। और अगर आपने अब तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक शेयर की है, आप ज्वाइन कर सकते हैं जो बिल्कुल फ्री है। और दोस्तों, आपका कीमती समय देने के लिए और इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।